अंग्रेजों के इतना हड़पने के बाद नेपाल कुछ समय के लिए भूमिहीन हो गया। संधि के नौ महीने बाद 11 दिसंबर 1816 को अंग्रेजों ने नेपाल के साथ एक और शांति और मित्रता संधि की और राप्ती के पूर्व के क्षेत्र को वापस कर दिया। उसके बाद लंबे समय तक नेपाल स्थिर और शांत नजर आया।
आज हम बात करने वाले इंडियन मीडिया के कुछ रिपोर्ट्स के बारे में और आपके साथ शेयर करने वाले वो किस तरीके से नेपाल को बुरा भला कह रहे हैं, नेपाल के बारे में बातें कर रहे हैं, क्योंकि नेपाल ने इनकी एक मूवी बैन की है जिसका नाम है आदि पुरुष। और आदि पुरुष के बाद उन्होंने ये बात की है कि नेपाल ने एक अजीब से ग्रेटर नेपाल का मैप लॉन्च किया जिसके बारे में किसी को पता नहीं है। तो आइए रिपोर्ट देखते हैं कि क्या रिपोर्ट है और इंडियन मीडिया इसके बारे में क्या बात करते हैं ग्रेटर नेपाल के बारे में और नेपाल की हिस्ट्री के बारे में। तो चलिए शुरू करते इस वीडियो को और आपको बताते हैं नेपाल की हिस्ट्री और ग्रेटर नेपाल की हिस्ट्री दोनों आपको बताते हैं। तो वीडियो को शुरू करते हैं।
प्रधानमंत्री पुष्प कमल दहल प्रचंड जब भारत यात्रा के दौरान मध्य प्रदेश के महाकालेश्वर में पूजा में शामिल हुए तो तरह तरह की टिप्पणियां की गईं। कुछ दिन पहले पशुपति नाथ के दर्शन किए।
ओके।
एक तरह से प्रधानमंत्री बनने के बाद सभी धर्मों में आस्था रखने के मामले में उनकी भागीदारी पर इतने सवाल क्यों उठे? फिर सवाल उठता है कि इससे पहले ऐसी गतिविधियां क्यों नहीं हुईं?
ओके।
उधर काठमांडू मेट्रोपॉलिटन सिटी के मेयर बालेंद्र शाह ने अपने कार्यालय में ग्रेटर नेपाल का नक्शा रखने के बाद इसे लेकर कई तरह के विचार सार्वजनिक किए हैं। अखंड भारत का नक्शा भारत के पास होना चाहिए, हमारे पास क्यों नहीं?
हम्म।
बालेंद्र शाह ने जो हिम्मत दिखाई वह दूसरे नेता क्यों नहीं दिखा पाए?
ये भी बात है।
हमारे वीर पुरखों द्वारा अर्जित राष्ट्र अपने राष्ट्रीय स्वाभिमान पर गर्व होना स्वाभाविक है। विभिन्न संधियों ने नेपाल का हिस्सा दिखाया है। अपनी भूमि पर गर्व करना अच्छी बात है। बालेंद्र शाह ही नहीं, सभी को ग्रेटर नेपाल के बारे में बोलना चाहिए। संसद में आए सभी लोगों को यह बात जाननी चाहिए।
ओके।
जब भारत हमारे देश के क्षेत्र लुम्बिनी को अपने मानचित्र पर रखता है तो हमें अपनी आवाज उठानी चाहिए। नमस्कार, समृद्ध मीडिया समाचार में आप सभी का स्वागत है।
हम्म।
आज हम चर्चा कर रहे हैं ग्रेटर नेपाल की इतिहास से जुड़ी कुछ बातें। वृहत नेपाल की सीमा कितनी दूर थी और क्षेत्रफल कितना था?
ओके।
तो आइए चलते हैं इतिहास की ओर। बात सन 1799 की है। सन 1799 में चैत्र की 25 तारीख को पृथ्वी नारायण शाह का एक गरीब और पहाड़ी राज्य पर शासन हुआ। तब उन्होंने छोटे-छोटे राज्यों को एक करने का सपना देखा। पृथ्वी नारायण शाह के स्वप्न के अनुसार उनकी बड़ी बहू राजेंद्र लक्ष्मी और उनके छोटे बेटे बहादुर शाह के साहस के कारण सन 1806 तक नेपाल की सीमा पूर्व में तिस्ता और पश्चिम में कांगड़ा तथा गंगा नदी तक पहुंच गई।
हम्म।
दक्षिण में और नेपाल का क्षेत्रफल तीन छह सात पाँच सात पाँच वर्ग किलोमीटर तक पहुँच गया। इस तरह विशाल गोरखा साम्राज्य का निर्माण हुआ। ईस्ट इंडिया कंपनी, जो उस समय भारत पर शासन कर रही थी, गोरखाओं के शक्तिशाली होने से संतुष्ट नहीं थी। इसलिए उन्होंने गोरखा सरकार के खिलाफ तरह तरह के षड्यंत्र रचने शुरू कर दिए।
हम्म।
उस षड्यंत्र के फलस्वरूप 1809 में नेपाल को अपनी पश्चिमी सीमा छोड़कर सतलुज में लौटने के लिए विवश होना पड़ा। संपूर्ण विश्व को नियंत्रित करने की शक्ति रखने वाले अंग्रेजों के लिए सुंदर हिमालयी राज्य को विशाल और शक्तिशाली देखना कठिन था, जिसके परिणामस्वरूप उन्होंने सीमा पर काम करना शुरू कर दिया।
सही।
इस समय के दौरान गोरखा साम्राज्य के तहत गोरखपुर जिले के बुटवल और शिवराज क्षेत्रों में कुछ क्षेत्रों पर छापा मारा गया और कब्जा करना शुरू कर दिया। कुछ दिनों तक गोरखाली सेना धैर्यपूर्वक पीछे हटती रही। ब्रिटिश सेना ने आगे बढ़ना बंद नहीं किया, जबकि गोरखा सेना ने उनकी भूमि पर नियंत्रण करने के लिए कठोर कदम उठाए। उस घटना में कई ब्रिटिश सैनिकों की जान चली गई थी। इस घटना को अंग्रेजों के लिए गोरखाओं के खिलाफ युद्ध छेड़ने का कारण बनाते हुए अंग्रेजों ने 1 नवंबर 1814 को गोरखाओं के खिलाफ आधिकारिक रूप से युद्ध की घोषणा कर दी।
बिल्कुल।
यह युद्ध 1 नवंबर 1814 को शुरू हुआ और लगभग एक साल तक चला। उसी समय नेपाल ने पश्चिम में कुछ भूमि खो दी, लेकिन इसे पूर्व में रख लिया। युद्ध के दौरान अंग्रेजों ने 2 दिसंबर 1815 को नेपाल को शांति और मित्रता संधि का प्रस्ताव दिया और 15 दिनों की समय सीमा निर्धारित की। इसलिए नेपाल में भाई भारदार के बीच युद्ध के लिए आम सहमति नहीं बन सकी और नेपाल ने लगभग तीन महीने बाद 4 मार्च 1816 को संधि पर हस्ताक्षर किए। हालाँकि उस समय संधि के हस्ताक्षरकर्ता गजराज मिश्र और चंद्रशंकर उपाध्याय वापस नहीं लौटे।
ओके।
एक सवाल है कि इस संधि की वैधता कितनी है। इतिहासकार इस मामले की खोज कर रहे हैं।
ओके।
भले ही एक दिन सच सामने आ जाए। हालाँकि 4 मार्च 1816 की संधि के अनुसार पूर्वी तिस्ता तक मेची और पश्चिमी सतलुज तक महाकाली और पूरी तराई खो गई लगती है। अंग्रेजों के इतना हड़पने के बाद नेपाल कुछ समय के लिए भूमिहीन हो गया।
हम्म।
संधि के नौ महीने बाद 11 दिसंबर 1816 को अंग्रेजों ने नेपाल के साथ एक और शांति और मित्रता संधि की और राप्ती के पूर्व के क्षेत्र को वापस कर दिया।
हाँ सही बात।
उसके बाद लंबे समय तक नेपाल स्थिर और शांत नजर आया। संधि के 44 वर्षों के बाद 15 नवंबर 1860 को अंग्रेजों ने राप्ती से महाकाली, बाके, बर्दिया, कैलाली, कंचनपुर तक दो बार नेपाल का क्षेत्र वापस किया।
ओके।
जमीन इस समझौते के साथ लौटाई गई थी कि अन्य को धीरे धीरे वापस किया जाएगा। उस समय नेपाल का क्षेत्रफल एक चार सात एक आठ एक वर्ग किलोमीटर था।
हम्म।
उसके बाद नेपाल में अराजकता और अशांति फैल गई। भाई भारदार के बीच तरह तरह की घटनाएं होने लगीं। कटमार में ही नेपाल की सत्ता उलझी हुई थी।
ओके।
उथल पुथल के बाद फिर से क्षेत्र तलाशने का माहौल नहीं था। ऐसा माहौल बनाने में अंग्रेजों की बड़ी भूमिका रही, जैसे आज नेपाल की अशांति में भारत की भूमिका है। अंग्रेजों ने नेपाल में सरकार को अस्थिर करने, हत्याएं करने और एकता को रोकने में भूमिका निभानी जारी रखी। इस समय अंग्रेज स्वयं युद्ध में शामिल हो गए। नेपाल के शासकों में भी दूरदर्शिता का अभाव था, इसलिए नेपाल की भूमि लंबे समय तक उपेक्षित रही। इसी समय ब्रिटिश साम्राज्य का पतन हो गया। उन्हें अन्यत्र की तरह भारत छोड़ना पड़ा और 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत स्वतंत्र हो गया।
हम्म।
तब से लेकर अब तक नेपाल में तरह तरह के आंदोलन होते रहे हैं। उस आंदोलन को नेपाली कांग्रेस नामक पार्टी चला रही थी। स्वतंत्र भारत के नेहरू के सहयोग से नेपाल में आंदोलन के कारण नेपाल में राजनीतिक संकट उत्पन्न हो गया था। उस संकट काल में जब राणा स्वयं असुरक्षित थे तो दूसरा क्षेत्र मांगने का प्रश्न ही नहीं उठता था।
जी।
हालांकि अंतिम राणा प्रधानमंत्री मोहन शमशेर ने 31 जुलाई 1950 को स्वतंत्र भारत और नेपाल के बीच एक शांति और मित्रता संधि पर हस्ताक्षर किए और संधि के अनुच्छेद 8 के तहत नेपाल के खोए हुए क्षेत्रों को वापस कर दिया।
जी।
साथ ही 30 अगस्त को अंग्रेजों के साथ शांति संधि भी की। 1950 संधि के अनुच्छेद 8 के तहत नेपाल ने अपना खोया क्षेत्र वापस पा लिया है। इसी बीच नेपाल में लोकतंत्र आ गया और राणा शासन का अंत हो गया। नेपाल में लोकतंत्र आने के बाद आधी सदी से भी अधिक समय तक नेपाल की पूरी भूमि के बारे में अधिक शोध नहीं हुआ है। नेपाल का क्षेत्रफल एक चार सात एक आठ एक वर्ग किलोमीटर था। हालांकि आज लोकतंत्र से गणतंत्र तक के सफर में नेपाल ने कई नदियों और नहरों को खोया है, कई प्राकृतिक संसाधनों को खोया है।
बिल्कुल।
भारत के स्वतंत्र होने पर नेपाल में लोकतंत्र आया। नेपाल के शासक अपनी विरासत की रक्षा नहीं कर सके। इतना ही नहीं, मेची से काली तक की शेष भूमि लगभग 1023 वर्ग किलोमीटर का क्षेत्र खो चुकी है। नेपाल की सीमा कितनी दूर है? नेपाल का क्षेत्रफल कितना है? सवाल उठता है। एक समय नेपाल तिस्ता कांगड़ा तक पहुंच गया था। नेपाल का क्षेत्रफल तीन छह सात पाँच सात पाँच वर्ग किलोमीटर था। सुगौली संधि का क्षेत्रफल दो शून्य चार नौ एक सात वर्ग किलोमीटर था। शाही शासन की समाप्ति के बाद नेपाल का क्षेत्रफल एक चार सात एक आठ एक वर्ग किलोमीटर था।
जी।
विक्रम संवत वर्ष 2007 से आज तक भारत ने विभिन्न स्थानों पर 1023 वर्ग किलोमीटर भूमि की सफाई की है।
ओके।
इसे काटकर वर्तमान नेपाल का वास्तविक क्षेत्रफल मात्र एक चार छह एक पाँच आठ वर्ग किलोमीटर ही आता है। नेपाल का वास्तविक क्षेत्रफल क्या है? सरकार की आधिकारिक राय आनी चाहिए। उसके लिए नेपाल के क्षेत्रफल का पुनः मापन करना आवश्यक है।
हर लेटेस्ट न्यूज और काम की खबरों के अपडेट्स सबसे पहले पाने के लिए हमारी चैनल समृद्ध मीडिया को सब्सक्राइब करें और साथ ही अपने दोस्तों के साथ फेसबुक, व्हाट्सएप और ट्विटर पर भी शेयर करें।
तो वीडियो आप लोगों ने देख लिया, अभी मैं आपको बात बता देता हूँ। नेपाल के बारे में इंडियन मीडिया को और इंडिया के लोगों को एक तो हिस्ट्री नहीं पता। आपने देख लिया होगा कि मनोज मुंतशिर एक बड़े राइटर ने यहाँ तक बोल दिया कि नेपाल 1903 में आज़ाद हुआ। तो मुझे इसके बाद ये लग रहा है कि यार या तो इनको हिस्ट्री नहीं पता या तो ये जानबूझ के ये हरकतें करते हैं। आज की वीडियो आपने देख ली कि किस तरीके से इंडियन मीडिया यहाँ तक बात कर रहा है कि यार GREATER NEPAL का मैप इन्होंने लॉन्च कर दिया। जाहिर सी बात है वो तो करेंगे, जब आप उनके साथ सही नहीं चलोगे, आप अपनी जगहों को, अपनी हिस्ट्री को, उनका उन, उनके चीज़ों को अपने मैप में दिखाओगे तो लड़ाई तो होगी, वो आपकी मूवी को भी बैन करेंगे। मूवी को क्यों बैन किया, आपकी गलती थी। अब मनोज मुंतशिर की मैंने अभी किसने बात की, वो इसीलिए की कि वो राइटर इस मूवी के, उन्होंने गलत डायलॉग लिखी, उन्होंने गलत इन्फॉर्मेशन दी और उन्होंने गलत टपोरी वाली लैंग्वेज यूज़ की है, तो जाहिर सी बात है वो तो बंद बैन होनी थी मूवी। नेपाल ने एक रिक्वेस्ट भी की, रिक्वेस्ट के बावजूद भी उस चीज़ को ठीक नहीं किया तो वो तो हक बनता है। जैसे पाकिस्तान के अंदर इंडियन मूवीज बैन है, नहीं रिलीज होती है आजकल, तो यही सेम चीज़ नेपाल ने भी आजमाई और नेपाल ने भी की है। तो Dharan city, Pokhara city, Kathmandu city, इन तीनों सिटी के अंदर सारी हिंदी मूवीज, इंडियन मूवीज को बैन कर दिया और यही वजह थी। GREATER NEPAL के मैप के बाद जितनी लड़ाई और जितना गुस्सा इंडियन मीडिया के अंदर और इंडिया के अंदर पाया जाता है वो किसी के अंदर भी नहीं पाया जाता इन दिनों में। सो ये हिस्ट्री भी है भाई, हिस्ट्री को पढ़ो, हिस्ट्री पढ़ने के बाद ही आपको पता चलेगा कि नेपाल कितना पुराना है, क्या हिस्ट्री है नेपाल की, तभी आपको कुछ समझ आएगा, वरना आपको कुछ भी समझ नहीं आएगा। आज की वीडियो अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को करें लाइक, चैनल को करें सब्सक्राइब।